इसीलिए हमारे श्री महाराज जी जो कुछ बोलते हैं वो बाकायदा वेदों शास्त्रों के नंबर कोट करके बोलते हैं कि ऐसे खपती कोई हो तो वो समझ लें और दूसरों का नुकसान तो कम से कम न करें, ये कह करके कि हाँ ये अपने मन से बोल रहे होंगे। इसीलिए हम लोगों को भी उन्होंने जो पढ़ाया है और मुझे भी जो बोलने का आदेश दिया है वो इसी प्रकार आदेश दिया है कि बाकायदा नंबर कोट करके बताओ लोगों को, ताकि लोग प्रमाणित माने उस बात को, क्योंकि सब तरह के लोग होते हैं आप लोगों में। तो देखिए, इसीलिए एक तो वो ओरिजिनल जगत गुरु है, फिर जगत गुरुओं में भी सर्वोत्तम है, और फिर वेदों शास्त्रों से अपनी बात प्रमाणित करते हैं, फिर साथ साथ नंबर भी कोट करते हैं। कोई देखना चाहे तो देख ले जा करके। तो उनसे बड़ा मर्मज्ञ कौन हो सकता है और संसार में धर्म का, वेदों शास्त्रों का। इसीलिए उन्हीं की फिलॉसफी के अनुसार मैं आपको बताने जा रही हूँ। अरे मैं जो कुछ बता रही हूँ वो सब उन्हीं का बताया हुआ ही तो बता रही हूँ, कोई अपनी जेब से थोड़ी ना बता रही हूँ एक भी एक भी वाक्य आपको। तो उन्होंने क्या बताया है धर्म के बारे में, अब सुनिए। वेद में दो प्रकार के धर्म बताए गए हैं। अरे वैसे धर्म तो अनंत प्रकार के हो सकते हैं। एक रामायण में ही देख लो कितने प्रकार के धर्म बताए गए। धर्म न दूसर सत्य समाना, सत्य के समान कोई धर्म नहीं। फिर कहा परम धर्म श्रुति विदित अहिंसा, अहिंसा के समान कोई धर्म नहीं। फिर कहा ये ही ते अधिक धर्म नहीं दूजा, सादर सास ससुर पद पूजा। सास और ससुर की पूजा करो, उनकी भक्ति करो, इससे बढ़ के और कोई धर्म नहीं। फिर कहा नारी धर्म पति देव न दूजा, नारी के लिए पति भक्ति से बढ़कर और कोई धर्म नहीं है। फिर कहा कि मन क्रम वचन विप्र पद पूजा, धर्म एक जग मह नहीं दूजा, मन क्रम वचन विप्र पद पूजा। ब्राह्मण की भक्ति करनी चाहिए, ब्राह्मण के चरणों की पूजा करो, बस इससे बढ़कर और कोई धर्म नहीं। फिर कहा परहित सरिस धर्म नहीं भाई, दूसरे का उपकार करने से बढ़कर के और कोई धर्म नहीं।
प्रगट चारि पद धर्म के कलिमा एक प्रधान, येन केन विधि दीनेउ दान करई कल्याण। कलयुग में दान एकमात्र धर्म है। देखो तमाम प्रकार के धर्म एक रामायण में ही बताए जा रहे हैं। इसके अलावा आचार परमो धर्मो श्रुत्युक्तः स्मार्त एव च, तस्मादस्मिन् सदा युक्तो नित्यं स्यादात्मवान द्विजः। मनुस्मृति। आचार ही सबसे बड़ा धर्म है। क्षमा ही परमो धर्मः, क्षमा सबसे बड़ा धर्म है। दान में कम कलौ युगे, भविष्य पुराण। कलयुग में दान ही एकमात्र धर्म है। और इन सब धर्मों के विपरीत वामन पुराण में राक्षस धर्म भी बताया गया है। तो अनंत प्रकार के धर्म हो सकते हैं, लेकिन उन अनंत प्रकार के धर्मों को दो प्रकार के धर्मों में बांटा जा सकता है। एक मायिक धर्म और दूसरा भागवत धर्म, या एक शारीरिक धर्म और दूसरा आध्यात्मिक धर्म। दर्शन शास्त्र में धर्म शब्द की परिभाषा की गई, यतोभ्युदय निःश्रेयस सिद्धि सधर्मः, जिससे भौतिक एवं आध्यात्मिक दोनों लक्ष्य प्राप्त हो जाएं, उसका नाम धर्म। देखो कितनी बढ़िया व्याख्या हमारे हिंदू धर्म में है। कोई कहता है भौतिक धर्म ही धर्म है, आध्यात्मिक धर्म का नाम मत लो, नहीं तो हमारी प्रोग्रेस रुक जाएगी। कोई कहता है आध्यात्मिक धर्म ही धर्म है, भौतिक धर्म बेकार है, जगन मिथ्या, संसार मिथ्या है। लेकिन ये दोनों बातें गलत हैं, दोनों कंपलसरी हैं। क्यों? इसीलिए उसके पीछे कारण है कि हम दो हैं। हम दो हैं। हम दो कैसे हैं जी? एक हम आत्मा और एक हम शरीर प्लस आत्मा।
एक तो आत्मा मैं है, विवेकी लोग आत्मा को मैं मानते हैं, और अविवेकी लोग शरीर प्लस आत्मा को मैं मानते हैं या केवल शरीर को मैं मानते हैं। यानी देखो, अब अविवेकी दो भागों में बट गए, एक शरीर प्लस आत्मा को मैं मानने वाले और दूसरे केवल शरीर को मैं मानने वाले। अब इनमें तमाम और भाग उपभाग हैं। जैसे कुछ लोग शरीर प्लस मन को मैं मानते हैं, कुछ लोग शरीर प्लस मन प्लस बुद्धि को मैं मानते हैं, कुछ लोग शरीर प्लस मन प्लस बुद्धि प्लस आत्मा को मैं मानते हैं। ये अनेक सेक्शन इसमें होते हैं, हुए हैं, आगे भी होते रहेंगे, क्योंकि ये बौद्धिक विकार के कारण हैं। जो लोग, जो दर्शनकार वेदों को अथॉरिटी नहीं मानते और कॉमन सेंस से, इंटेलेक्चुअल पावर से सिद्धांत का निर्माण करते हैं, वो इसी प्रकार की बातें कहते आए हैं और कहते रहेंगे, क्योंकि वो आत्मा और परमात्मा का प्रत्यक्ष तो कर नहीं सकते बौद्धिक साधन के द्वारा, और बिना प्रत्यक्ष के वो मानना नहीं चाहते। इसीलिए गलत सिद्धांत सदा से चले आ रहे हैं सृष्टि में और सदा चलते रहेंगे। अब ये बात अलग है कि सतयुग में ये गड़बड़ी बहुत कम थी और त्रेता में और बढ़ी, द्वापर में और अधिक बढ़ी और कलयुग में तो भरमार हो गई। प्रगट चारि पद धर्म के कलिमा एक प्रधान, येन केन विधि दीनेउ दान करे कल्याण। ये चार टांग का, चार पैर का जानवर है धर्म, उसके चार पाद होते हैं। लेकिन कलयुग में तीन पैर कट गए, केवल एक पैर बचा है, दान। लेकिन हमारे महाराज जी तो कहते हैं कि उसमें भी डाउट है कि वो भी सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है, क्योंकि दान में दो शर्तें हैं। एक तो सही कमाई का पैसा हो, और अगर सही कमाई का न भी हो तो पात्र सही हो जिसमें दान दिया जाए।
देशे काले च पात्रे च तद्दानम सात्विकम विदुः। सही पात्र में दान होना चाहिए, क्योंकि अगर आपने गलत पात्र में दान किया तो फिर वो दान आपको गलत फल देगा। भले ही आपकी भावना सही है, उससे मतलब नहीं, क्योंकि ये भावना वावना भगवान के यहाँ देखी जाती है। और ये जो धर्म है, सीमित धर्म, शारीरिक धर्म, वर्णाश्रम धर्म, ये देवताओं से संबंध रखता है। तो देवताओं के यहाँ भावना नहीं देखी जाती, वहां पर नियम देखा जाता है। जैसे देखिए हमारे यहाँ मृत्युलोक में, संसार में नियम देखा जाता है ना, नियम है यहाँ पर। ऐसे ही वो जो स्वर्ग है, देवताओं का स्थान, वो भी संसार ही है, माया का लोक है, इसलिए वहां पर भी नियम है। वो सब नियम के अनुसार ठीक ठीक होना चाहिए वो धर्म। छह छह शर्तें हैं उसमें। मैंने आपको बताया था ना कि यज्ञ भी करना हो अगर, तो फिर वो देश भी, स्थान भी सही हो, समय भी सही हो, यज्ञ करने वाला भी सही हो, कराने वाला भी सही हो, द्रव्य भी सही हो और मंत्र भी सही हो, सब चीजें ठीक ठीक होनी चाहिए। एक भी अगर गलत हो गई पॉइंट वन परसेंट भी, तो फिर वो कर्म धर्म तो नष्ट होगा ही, आपको भी नष्ट कर देगा। यानी अगर खाली व्यर्थ चला जाता वो त्रुटि होने से, तब तो कोई बात नहीं थी, चलो <clears throat> खाली पैसा ही हमारा बेकार गया भाई और कोई फल नहीं मिला उसका, चलो हम संतोष कर लेते कि हमारी जेब भी तो कई बार कट जाती है, ऐसे ही चलो व्यर्थ चला गया हमारा पैसा। लेकिन वो व्यर्थ नहीं जाता, उसका दंड मिलता है। <clears throat> इतने कड़े कानून है। इसीलिए कलयुग में धर्म का विषय तो नाम का रह गया है। सृष्टि शून्य नहीं है, थोड़ा बहुत हो सकता है कहीं हो, लेकिन वो आम बात नहीं, क्योंकि पूरा का पूरा ढांचा ही बिगड़ गया है। इसलिए महापुरुषों ने लिख भी दिया, कली नहीं धर्म ना भक्ति विवेकु। कलयुग में धर्म नहीं के बराबर समझ लो। तो इसीलिए जो ये एक पाद रह गया है दान का, तो इसीलिए श्री महाराज जी कहते हैं कि इसमें भी डाउट है कि वो जो दान तो हो रहा है हमारे देश में तमाम, लेकिन वो क्या फल देगा, क्योंकि पात्र के अनुसार फल मिलेगा। अब पात्र का निर्णय बेचारा साधारण आदमी कैसे करे कि वो सही पात्र है कि नहीं, क्योंकि अगर निन्यानवे पात्र गलत चल रहे हैं, खराब चल रहे हैं, और एक पात्र कहीं सही है, तो एक सही पात्र कहाँ है, इसका निर्णय वो साधारण बुद्धि वाला बेचारा कैसे करेगा।
इसीलिए तुलसीदास जी ने कहा कि तप तीरथ उपवास दान मख, जेहि जो रुचे करो सो, पाए ही पे जानिबो करम फल, भरी भरी वेद परोसो, नाहिन आवत आन भरोसो। तप तीर्थ उपवास दान यज्ञ ये सब करते हैं ना लोग। हाँ, तो जेही जो रुचे करो सो, तुम लोग भैया मानोगे तो हो नहीं हमारी बात, करोगे तो अपने मन की ही, तो ठीक है करो, लेकिन जब फल मिलेगा इसका तब तुम्हें पता चलेगा कि भाई ये क्या हो रहा है। वेद तो कहता था कि दान का ये फल मिलेगा और ये यज्ञ का ये फल मिलेगा, और हमें तो उल्टा फल मिल रहा है, नरक ले जाया जा रहा है, ये क्या हो गया? अरे तो वेद ने ये भी तो कहा था कि इस इस विधि से करो, ऐसे ऐसे करो, उसमें गलती ना होने पाए, ये भी तो कहा था वेद ने। तो देखिए, ये एक तो अपने को शरीर मानने वाले लोग हैं, खाली शरीर मानने वाले या शरीर प्लस मन मानने वाले, या शरीर प्लस मन प्लस बुद्धि मानने वाले, या शरीर प्लस मन प्लस बुद्धि प्लस आत्मा मानने वाले, ये सब शरीर के धर्म को मानने वाले लोग हैं, क्योंकि शरीर के उद्देश्य को ही अपना उद्देश्य मानते हैं, अपना लक्ष्य मानते हैं। जबकि सब जानते हैं कि शरीर नश्वर है, प्रत्यक्ष देख रहे हैं सबके सब आंखों से कि शरीर नश्वर है। क्या हुआ? अजी वो हो गया सब। क्या हो गया? वो खेल खत्म हो गया। अरे क्या खेल खत्म हो गया? वो गया। अरे कहाँ गया वो? है तो सही, लेटा तो है सामने। अरे जी वो तो गया जाने वाला, ये तो ऐसे ही उसका शरीर है। यानी देखो आत्मा इतनी इंपॉर्टेंट है कि वो निकल गई शरीर से तो ये शरीर जीरो बटा सौ हो गया। यानी सारा संसार जानता है, प्रत्यक्ष देख रहा है कि शरीर पृथक है और आत्मा पृथक है। तो इसीलिए कुछ लोग जो इतना सब जानने के बाद भी, देखने के बाद भी शरीर ही मानते हैं अपने को, वो सब आ गए शरीर मानने वालों में, जो मैंने अभी आपको सेक्शन बताए इतने, उनको कहते हैं शारीरिक धर्मावलंबी।
इसी का दूसरा नाम है अपर धर्मावलंबी। इसी को मायिक धर्मावलंबी भी कहते हैं, इसी को गुणात्मक धर्मावलंबी भी कहते हैं। अनेक नाम हैं इसके। और इसके विपरीत दूसरा धर्म है आध्यात्मिक धर्म। इसी का एक नाम है शास्त्रों में पर धर्म।